भैया Airforce Group C का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है और आज की इस वीडियो में इसके नोटिफिकेशन में जितनी भी जानकारी दे रखी है, जो भी इंपॉर्टेंट जानकारी है उसकी बात करने वाला हूँ। तो फटाफट चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर। जैसे कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, यहाँ पर मैंने Airforce Group C का ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन कर लिया है। इस नोटिफिकेशन में टोटल तीन ही पेज दे रखे हैं और पहले पेज पर आपको वैकेंसी की जानकारी मिल जाएंगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं कौन सी पोस्ट पर कितनी क्या वैकेंसी है, कौन कौन सी कैटेगरी में वैकेंसी खाली है। तो आप इसके हिसाब से अपना फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और जैसे कि आपको पता होगा ये फॉर्म ऑफलाइन है, तो इन वाले पोस्टल एड्रेस पर आपको इस फॉर्म को फिल करके सेंड करना पड़ेगा पोस्ट ऑफिस से। तो जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसके सामने आप देख लें कितनी क्या वैकेंसी उस पोस्ट में है और उसके सामने कौन से कॉलम में आपको डाक के थ्रू भेजना है। आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं cook, mess staff, MTS, typing Hindi, MTS, MTS, HKS यानी कि हाउस कीपिंग स्टाफ को यहाँ पर काफ़ी सारी वैकेंसी अलग अलग पोस्ट के हिसाब से दे रखी है। आप इनको देख लें अच्छे से और उसी हिसाब से अपने फॉर्म को फिल करें। अब इसमें हम अगर एज लिमिट की बात करें तो आपकी उम्र 18 से 25 साल के बीच में होनी चाहिए इसके फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। एज रिलैक्सेशन भी इसमें दिया गया है। अगर आप ओबीसी कैटेगरी में आते हैं तो तीन साल का यहाँ पर आपको एज रिलैक्सेशन दिया गया है। अगर आप एससी एसटी कैटेगरी से फॉर्म फिल कर रहे हैं तो यहाँ पर पाँच साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया है। अब बात करते हैं इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो किस पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपके पास क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, तो इसकी जानकारी आपको पेज नंबर दो में मिल जाएगी। यहाँ पर जैसे कि पोस्टें दे रखी हैं और उसके सामने एजुकेशन क्वालिफिकेशन दे रखी है। अब अगर आपको स्टोर कीपर के फॉर्म अप्लाई करना है तो ट्वेल्थ आपके पास होनी चाहिए किसी भी बोर्ड और यूनिवर्सिटी से, और साथ में आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। हिंदी टाइपिस्ट का अगर आपको फॉर्म फिल करना है तो आपके पास ट्वेल्थ होनी चाहिए और साथ में हिंदी टाइपिंग की स्पीड आपकी तेईस वर्ड पर मिनट की होनी चाहिए कंप्यूटर पर। और अगर आपको एलडीसी के लिए फॉर्म अप्लाई करना है तो भी आपके पास कम से कम ट्वेल्थ होनी चाहिए और साथ में इसमें जो इंग्लिश की टाइपिंग मांगी जा रही है वो पैंतीस वर्ड पर मिनट की मांगी जा रही है और हिंदी में टाइपिंग कंप्यूटर पर मांगी जा रही है वो तीस वर्ड पर मिनट की मांगी जा रही है। अगर आप कुक में फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो आपके पास टेंथ होनी चाहिए और साथ में एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए कुकिंग करने का। तो आप अपने हिसाब से इसे देख सकते हैं आपको किस पोस्ट पर फॉर्म फिल करना है और उसमें क्या क्वालिफिकेशन मांगी जा रही है। अब हम बात करते हैं इसमें सिलेक्शन प्रोसेस की, कैसे क्या इसमें सिलेक्शन होगा। तो सबसे पहले तो आपको इसके फॉर्म को फिल करके भेजना पड़ेगा। क्या फॉर्म फिल करना है इसके बारे में मैं आपको आगे बताता हूँ। जब आप इसके फॉर्म को फिल करके पोस्ट ऑफिस से भेज देंगे तो उसके बाद वो लोग आपकी एज लिमिट वगैरह चेक करेंगे, मिनिमम क्वालिफिकेशन मैक्सिमम क्वालिफिकेशन क्या है आपके पास उसको चेक करेंगे। उसके बाद आपका एडमिट कार्ड इशू किया जाएगा, यानी कि कॉल लेटर इशू किया जाएगा रिटर्न एग्जामिनेशन के लिए। और सबसे पहले इसमें रिटर्न एग्जामिनेशन होगी आपकी, और रिटर्न एग्जामिनेशन भी हर पोस्ट के हिसाब से अलग अलग रखी जाएगी। यानी कि जो एलडीसी कैंडिडेट हैं, एलडीसी के जिसने फॉर्म फिल किया है, उनकी अगर हम एग्जामिनेशन की बात करें, रिटर्न एग्जामिनेशन की बात करें तो उसमें जनरल इंटेलिजेंस के क्वेश्चन आएंगे, इंग्लिश लैंग्वेज आएगी, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड आएगा, जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद अगर हम स्टेनोग्राफर की बात करें तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के क्वेश्चन आएंगे, जनरल अवेयरनेस के आएंगे, इंग्लिश लैंग्वेज और कंप्रीहेंशन आएंगी। अगर हम M T S, H K S और दूसरी पोस्टों की बात करें, आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो इसमें general intelligence and reasoning, numerical aptitude, general English, general awareness के क्वेश्चन आएंगे। और बची हुई ट्रेड की जानकारी यहाँ पर दे रखी है। जो क्वेश्चन पेपर यहाँ पर आएगा वो इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में आएगा और एग्जाम में जितने कैंडिडेट को सेलेक्ट किया जाएगा वो दस गुने होंगे जितनी भी वैकेंसी है उसके। और उसके बाद उन कैंडिडेट को स्किल टेस्ट, फिजिकल और प्रैक्टिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। और आखिरी में जब ये सभी टेस्ट आपके हो जाएंगे उसके बाद आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वगैरह चेक किए जाएंगे, तब आपकी ज्वाइनिंग दी जाएगी। अब आपको बता देते हैं कि इसके फॉर्म को अप्लाई करने की लास्ट डेट कब है। तो इसके फॉर्म जब लाइव किए गए थे उससे तीस दिन आप मान के चलें, तीस दिन के अंदर अंदर आपको इसके फॉर्म को फिल करके भेज देना है और ये फॉर्म वहाँ पर पहुँच जाना चाहिए जहाँ पर भी आपने इसको पोस्ट किया है। और नीचे और भी इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं, आप इनको अच्छे से पढ़ लें फॉर्म को अप्लाई करने से पहले। पेज नंबर तीन पर ही आपको इसका परफॉर्मा और फॉर्मेट मिल जाएगा। आप इसके लिए हमारी वेबसाइट www.formjankari.com को भी विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने Airforce Group C वाली पोस्ट को ओपन कर लिया है। ये पोस्ट आपको ऑफलाइन फॉर्म वाली कैटेगरी में मिल जाएगी। इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको स्टार्टिंग डेट और एंड डेट का पता चल जाएगा, कितनी का पोस्ट इसमें है और जो भी जानकारी नोटिफिकेशन में है उसको यहाँ पर हमने डिटेल में बता रखा है। आप चाहें तो इसको यहाँ पर पढ़ सकते हैं। क्या क्या ऐसे डॉक्यूमेंट हैं जो भी आपको जरूरत पड़ेगी इसको फॉर्म को फिल करते टाइम। नीचे पोस्टों की आपको जानकारी मिल जाएगी, किस वैकेंसी में कितनी क्या पोस्टें हैं। इसके बाद किस पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है उसकी जानकारी मिल जाएगी और इसमें सिलेबस क्या दे रखा है उसकी जानकारी भी आपको नीचे मिल जाएगी। और आप चाहें तो इसकी तैयारी करने के लिए आप यहाँ से बुक्स को भी ऑर्डर कर सकते हैं। जो भी टॉप बुक्स थी वही हमने यहाँ पर लिस्ट की है। आपको नीचे इसके प्राइस भी नजर आ जाएंगे। आप चाहें तो कोई भी बुक को यहाँ से मंगा सकते हैं। अब अगर आपको इसके ऑफलाइन फॉर्म को डाउनलोड करना है तो सबसे पहले ही आपको लिंक मिल जाएगी, आप इस पर क्लिक करके इसके फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि ये फॉर्म खुल गया है। अब इस फॉर्म से रिलेटेड जानकारी के लिए आप ये वाली वीडियो को देख सकते हैं, कैसे क्या आपको फॉर्म फिल करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट साथ में इसमें आपको अटैच करने हैं, वो सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी।